महू में अंबेडकर विश्वविद्यालय के वन अधिकार उत्सव कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि पहुंची उषा ठाकुर ने जय आदिवासी युवा शक्ति यानी कि जयस को लेकर गंभीर टिप्पणी की थी और संगठन को देशद्रोही संगठन बता दिया था। इतना ही नहीं, मंत्री उषा ठाकुर ने यह भी बताया कि यह संगठन देश के आदिवासियों को देश तोड़ने का प्रशिक्षण दे रहा है, जिसके प्रमाण मिले हैं। उन्होंने वहां मौजूद लोगों को शपथ भी दिला दी थी कि वे ऐसे देशद्रोही संगठनों को नहीं पनपने देंगे। मंत्री के बयान के बाद जयस संगठन से जुड़े लोग जमकर आक्रोश जता रहे हैं। यहां तक जयस के प्रदेश अध्यक्ष अंतिम मुजालदा ने यह तक कह दिया था कि अगर तीन दिन में मंत्री ने माफी नहीं मांगी तो सरकार के खिलाफ न केवल आंदोलन किया जाएगा बल्कि एफ I R भी दर्ज कराई जाएगी। इधर जमकर उठ रहे आक्रोश और आदिवासी संगठन जयस को लेकर मंत्री उषा ठाकुर की टिप्पणी पर विधानसभा में भी हंगामे की बात सामने आई है। अब मंत्री उषा ठाकुर ने स्वयं मीडिया के सामने अपनी कही गई बातों पर माफी मांग ली है। मंत्री उषा ठाकुर ने कहा कि मेरी भावनाओं से, मेरे शब्दों से कोई आहत हुआ तो मैं क्षमा चाहती हूं। हालांकि उन्होंने माफी के दौरान ये भी कहा कि आदिवासियों के बीच में कुछ राष्ट्र विरोधी लोग और संगठन काम कर रहे हैं, उनसे सतर्क रहना जरूरी है। बता दें कि प्रदेश में उपचुनाव नजदीक है और ऐसे में मंत्री के बयान से बवाल मच गया था, क्योंकि मंत्री उषा ठाकुर की टिप्पणी से आहत आदिवासी संगठनों से जुड़े लोग नाराज दिखाई दे रहे थे, जिसका सीधा नुकसान बी जे पी को आने वाले उपचुनाव में मुश्किलों में डाल सकता था। लिहाजा ऐसे में मंत्री ने बैकफुट पर आना ही बेहतर समझा।
के धर्मांतरण की बात करते हैं, साथ ही में जैस को लेकर जो आपने बात कही थी उसको लेकर आपने अपनी सफाई दी है। पर कुछ दिनों पहले इंदौर में जैस की एक कार्यकारिणी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने इस बात को उठाया कि जनगणना में हिंदू ना उन्हें बताया जाए, आदिवासी जो हैं, वनवासी जो हैं, उन्हें हिंदुओं से ना जोड़ा जाए। क्या कहेंगे?
हाँ, आज एक मामला आया था, निजी अस्पताल का है ना?
आज आज इंदौर के एक निजी अस्पताल में कल रात में एक बुजुर्ग की मृत्यु हुई थी कोरोना से। सुबह जब वो शव दिया गया है यूनिक हॉस्पिटल के द्वारा, तो उनके चेहरे और उनके पैर को चूहों ने कुतर दिया था। हालांकि इस पर मजिस्ट्रियल जांच बैठा दी है कलेक्टर ने।
जी,
क्या कहेंगे निजी अस्पतालों का ये जो रवैया है
एक तो सबके प्रति सख्ती भी करेंगे।
वो किस परिप्रेक्ष्य में था, क्या भाव थे उसके पीछे जो इस तरह के कड़े शब्दों का आपको इस्तेमाल करना पड़ा?
महू में सबसे ज़्यादा पट्टे अभी जनजाति समाज को पाँच सौ ग्यारह पट्टे मिले। मैंने यही आग्रह किया कि भारतीय जनता पार्टी संपूर्ण समर्पण के साथ जनजाति समाज के उत्थान में लगी हुई, तो आप सबसे भी प्रार्थना है कि सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के पुजारी आप बने और ऐसा करते।
और कुछ अलग कोड जनगणना में इस बार उसकी मांग के लिए भी वो लोग वहाँ वातावरण को खराब कर रहे हैं। अब इस प्रकार के कुछ लोग जिन संगठनों में हैं उनके लिए मैंने ये बात कही।
से भी मोर्चा खोल दिया है। विधानसभा में जिस तरीके का जो है वो वहाँ पर भी हंगामा इस पर बरपा, क्या कहेंगे आप? कमलनाथ जी भी धरने पर बैठ गए और मांग की जा रही है कि इस पूरे मसले पर कहीं ना कहीं उषा ठाकुर जी को माफी भी मांगनी चाहिए और सरकार को से भी मांग कर रहे हैं कि इस पर कोई एक्शन ले।
मैं इस मामले में इतना ही कहना चाहती हूँ कि ये जनजाति समाज के जो संगठन है वो किसी राजनीतिक दल के हाथों का खिलौना ना बने। बहुत
बहुत चल रहा है, शिवराज जी को लायक और नालायक कहा जा रहा है, विपक्ष जो है ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहा है। क्या आपकी टिप्पणी ऐसे शब्दों को लेकर है, मर्यादित है ये शायद राजनीति में?
ये कदापि मर्यादित नहीं है। मुझे लगता है सबको संसदीय शब्दों का ही उपयोग करना चाहिए।
उनके लिए सरकार को जांच करना चाहिए ताकि जो लोग ऐसा काम कर रहे हैं या इस तरह से इन गतिविधियों में संलिप्त हैं उनकी कोई जांच भी होना चाहिए ताकि।
निश्चित रूप से इनकी जांच भी होनी चाहिए और इनको समझाया भी जाना चाहिए कि आप जिन भी आप सब भी चौथा प्रहरी हैं और पूरे सिर्फ मध्य प्रदेश, इंदौर या महू की बात नहीं है, पूरे देश में ऐसे अलगाववादी कई संगठन काम कर रहे हैं जिनको आप सब भी जानते हैं। माओवाद, नक्सलवाद, हम जितना जहां देखें ये सब ऐसी राष्ट्रद्रोही ताकतें हैं।
आप कुछ कहना चाहें आप शुरू करिए, फिर सवाल जवाब कर लेंगे।
मैं उन सभी सामाजिक संगठनों का बहुत सम्मान करती हूँ जो जनजाति समाज के उन्नति, प्रगति और विकास के लिए कार्य कर रहे हैं। मेरी कथन रचना से यदि किसी को ठेस पहुंची तो मैं क्षमा चाहती हूँ और मैं ये निवेदन करना चाहती हूँ कि ये कष्ट मेरे मुंह से इसलिए निकला क्योंकि विगत दो वर्षों से मैं महू में मानपुर मंडल के चप्पे चप्पे में सेवा कार्य कर रही हूँ। वहाँ चलित चिकित्सालय हमने दिया, उसके चलने में बाधा पैदा करना, उसमें कई व्यवधान डालना, फिर वहाँ सरकारी ज़मीनों पे बड़े-बड़े कब्जे हैं। सरकारी ज़मीनों को अतिक्रमण मुक्त कराकर वहाँ एक गौशाला का निर्माण और एक आयुष और वेलनेस सेंटर जो प्रदेश से आया है उसको बनवाना उस क्षेत्र की आवश्यकताओं को देखते हुए बहुत आवश्यक था, क्योंकि हम भी जनजाति समाज के समग्र विकास में प्राण प्रण से लगे हुए। ये सब करते मैंने देखा कि कुछ लोग वहाँ ऐसे हैं जो जनजाति समाज को बरगला कर, बहका कर धर्मांतरण के लिए प्रेरित करते हैं और उन्हें राष्ट्र के मुख्य धारा से हटाने का।
उसको देख के उनने क्या दिल पे ले लिया, क्या करा भगवान जाने। तो उनको चेक कराए। क्या आज रामबाग में खड़ी थी, अरे बाप रे, इतनी लाशें एक साथ मैं सोच रही हूँ सारे रिकॉर्ड टूट गए। इतना घृणित अपराध किया, कितने निर्दोषों का जीवन गया है।
चलो रेडी, चलिए शुरू कीजिए। आप आप कुछ कहना चाहें?
K N N news के लिए इंदौर से खुशबू यादव की रिपोर्ट।